हे गाइस, welcome back. स्वागत है एक बार फिर से आपका poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको एक जानकारी देना चाहूँगा कि poultry Kishaan चैनल ने आप सभी के लिए प्रीमिक्स तैयार कर दिया है। वो प्रीमिक्स फार्मर को दिया जा रहा है और कल से उसकी डिलीवरी चालू हो जाएगी। कल हम वो प्रीमिक्स दो राज्यों में भेजेंगे, ठीक है। हमारे जो भी पहले कस्टमर है, हमारा वो उनका रिव्यू बहुत अहम अहमियत रखेगा कि हमने जो प्रीमिक्स उनको दिया है वो कैसा है, ठीक है। और देखिए, इस चैनल पे बिल्कुल पारदर्शिता होती है। अगर आप चाहें तो उनका नंबर भी हमसे ले सकते हैं, कैसे हमारे प्रीमिक्स का रिजल्ट आ रहा है। कुल मिलाकर जो हमारा प्रीमिक्स तैयार हुआ है उसमें 1.4 से लेकर 1.5 का एफसीआर रहेगा बीच में, उससे ऊपर नहीं जाने वाला। अगर आपका सब कुछ ठीक रहा है 1.4 भी आराम से आ जाएगा अगर आपका मैनेजमेंट सही है। उससे नीचे भी आ सकता है, लेकिन उससे नीचे करने की कोशिश मत करें, नहीं करेंगे हम। और क्योंकि क्या है कि उससे नीचे करने पे मॉर्टेलिटी परसेंटेज बढ़ जाएगा। देखिए, गर्मी जैसे जैसे होंगी वैसे वैसे परफॉर्मेंस थोड़ा सा घटेगा, लेकिन आपका जो एवरेज मैं बता रहा हूँ 1.5 के आसपास का एवरेज रहेगा। और प्रीमिक्स कैसा है, कैसे वो काम करेगा, वो सारी चीज़ हम आपको वीडियो में बताते रहेंगे। पहली बात तो जो हमने प्रीमिक्स बनाया है उसमें इतनी बढ़िया मेडिसिन और इतना सब कुछ डाला है हमने कि आपको अदर बाहर से कोई मेडिसिन लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सब कुछ उसी में हमने दिया है। और सब चीज़ ब्रांड, जिसे बोलते हैं ब्रांड से लेकर एक एक चीज़ को बड़े बड़ी बारीकी से जांच परख के हमने उस प्रीमिक्स में डाली है, ठीक है। हम ये नहीं कहेंगे हमारा प्रीमिक्स सबसे बेस्ट है, हम ये कहेंगे कि हमारा प्रीमिक्स अच्छा है सभी फार्मरों के लिए, जो कि उनकी सभी नीड को पूरा करेगा। देखिए, सबसे अच्छा प्रीमिक्स क्या होगा, अगर मैं अपने प्रीमिक्स की तारीफ़ अपने मुंह से करूंगा तो वो बुरा लगेगा। मेरे प्रीमिक्स का रिजल्ट बताएंगे मेरे फार्मर लोग, जो मेरे फार्मर हैं वो बताएंगे कि कैसे वो प्रीमिक्स उनके काम आ रहा है। प्रीमिक्स बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी ये भी मैं आपको बता देता हूँ। बहुत से लोगों को जो कंसनट्रेट है यानी प्रीमिक्स है वो ओरिजिनल नहीं मिल रहा था। कालाबाजारी उसमें बहुत चल रही थी, प्राइस उल्टे सीधे बोले जा रहे थे, ठीक है। नब्बे बयानवे टेन परसेंट के प्राइस चल रहे थे, ठीक है, कोई अस्सी बेच रहा है, ठीक है, ये सब चल रहा था, ठीक है। हमने बहुत रीजनेबल प्राइस पे अपने प्रीमिक्स को निकाला है, ठीक है। प्राइसिंग अगर आपको पता करना है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, नीचे आपका नंबर आ जाएगा nine seven six zero nine six double five double five, ठीक है। Poultry Kishaan चैनल बड़ी ईमानदारी से काम कर रहा है और यकीन मानना मैं बहुत कम मार्जिन पे, बहुत कम मार्जिन पे, जिससे कि मेरी कॉस्ट और मेरी लेबर की कॉस्ट जो लगा है बंदा उसकी उसके पैसे निकलते रहें और फार्मरों को हम सही चीज़ उपलब्ध करा दें। लेकिन जो ग्राउंड लेवल पे चीज़ें जो महसूस की गई हैं कि फार्मरों को प्रीमिक्स ही अच्छा नहीं मिल रहा। ऐसी एक दो जगह से मेरे पे खबर आई है जिन्होंने हमसे मशीन ली, हमारा ग्राइंडर लिया, मिक्सर लिया, लेकिन उनको प्रीमिक्स अच्छा नहीं मिला तो रिजल्ट अच्छा नहीं मिला। और ऐसी बहुत सारे फार्मर से बात हुई जिन्होंने हमारी मशीन चला रखी है, सब कुछ ठीक है, पर उनको प्रीमिक्स अच्छा ना मिलने के कारण उनका रिजल्ट डाउन रहा है, ठीक है। और देखिए, ये फार्मिंग जो है, इस फार्मिंग में आप एक बार ट्राई कर सकते हैं, दूसरी बार आपकी हिम्मत टूट जाएगी। तो फार्मरों के लिए हमने प्रीमिक्स निकाला है जो कि बिल्कुल ओरिजिनल है और उसका रिजल्ट तो फार्मर बताएंगे, ठीक है। वैसे टेस्टेड है, वैसे एक दो जगह इसका पूरा लैब टेस्ट भी करा लिया गया है, बहुत बढ़िया इसका परफॉर्मेंस रहने वाला है। गर्मी में खासकर जो लोग बोलते हैं कि गर्मी में दाना नहीं बनेगा, दाने में ये होता है, टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी, मोर्टेलिटी हो जाएगी, वो सारी चीज़ें आप छोड़ दीजिए, ठीक है। सारा कुछ उसमें हमने लगा के दिया है। गर्मी में अगर बच्चा हाँफता भी है उसके लिए भी एक मेडिसिन लगाई गई है, ठीक है। गर्मी ज़्यादा ना माने बच्चा, उसके लिए भी लगाई गई है। तो बहुत सारी चीज़ों को हमने आपके प्रीमिक्स में लगाया है, बनाया है उसको, और बहुत महंगी महंगी कॉस्टली दवाई हमने लगाई है। हम आपको अब सही बताएं, दो रुपये की पर केजी की कॉस्ट पर हम काम कर रहे हैं, मात्र दो रुपये पे, ठीक है। और दो रुपये में हम काम करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन क्या है कि फार्मरों को अगर हम नहीं दे पाएंगे तो poultry Kishaan चैनल जाना किस लिए जाता है? Poultry Kishaan चैनल इसलिए जाना जाता है कि उसको वो हम कम प्राइस में फार्मरों को फार्मिंग कराते हैं। इसी वजह से दो रुपये पर केजी हमारे लिए पर्याप्त है, क्योंकि हम ज़्यादा क्वांटिटी में काम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा मेहनत कर लेंगे, लेकिन फार्मरों को हम रीजनेबल प्राइस पे प्रीमिक्स देते रहेंगे। देखिए अब रही बात दोस्तों, ये हो गया हमारे प्रीमिक्स की। दूसरी बात ये है कि बहुत सारे क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आ रहा है बार बार कि बार बार क्या कॉल कमेंट्स कर रहे हैं, सर कंपनियां बर्बाद कर रही हैं, ठीक है, हम कैसे करें, क्या करें, किस तरह से फार्मिंग छोड़ दें। देखिए अगर आप मर रहे हैं, आप मर रहे हैं, हम हमें ये पता है कि फार्मिंग में फार्मर मर रहा है, तो एक बार एक बार दाना बनाकर ज़रूर देखना, ठीक है। दाना बनाना बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। प्रीमिक्स देखिए, प्रीमिक्स का इंतजाम हमने कर दिया, आप कहीं से भी लीजिए, ये नहीं कह रहा कि मुझसे लें, जहाँ से आपको अच्छा लगता है, जहाँ से आपको सस्ता पड़ता है वहाँ से प्रीमिक्स लें। जहाँ से आपको लगता है कि मेरे घर तक पहुंचकर प्रीमिक्स इतने रुपए का पड़ जाएगा, वहाँ से लें। जहाँ से आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है वहाँ से लें। कुल मिलाकर दाना बनाएं। मैं मैंने ये नहीं बोला कि अगर poultry Kishaan चैनल का प्रीमिक्स लगाओगे तो ही सफलता होगी, नहीं सर, किसी का भी प्रीमिक्स लगा लीजिए जिससे आप सेटिस्फाई हो, जिससे आप काम कर रहे हो, लेकिन कुल मिलाकर दाना बनाओ, क्योंकि दाना नहीं बनाओगे तो मर जाओगे, फार्मिंग में आगे नहीं बढ़ पाओगे, फार्म बंद करना पड़ जाएगा। और जो ये पाँच पाँच दस दस लाख रुपए, बीस बीस लाख रुपए फार्म में लगाकर आपने खड़े कर दिए हैं, वो ऐसे के ऐसे गल जाएंगे, सड़ जाएंगे फार्म, कुछ नहीं होने वाला। तो कुल मिलाकर ये है कि आपको दाना बनाना है। और देखिए अब फार्मिंग करने का आएगा मज़ा, क्योंकि आने वाले समय में मक्का की कॉस्ट जाने वाली है नीचे। अभी तक तो मक्का जब हमने जब से दाना बनाना आपको बताया है उस टाइम से मक्का चौबीस रुपये पच्चीस रुपये चल रही है, अभी भी छब्बीस रुपये चल रही है, लेकिन आने वाले पंद्रह से बीस दिन में मक्का का जो है वो रेट होगा डाउन, ठीक है। सत्रह अट्ठारह सौ उन्नीस सौ दो हज़ार के बीच में मक्का आने वाली है। इससे क्या होगा कि आपके दाने की कॉस्ट नीचे आ जाएगी, बत्तीस रुपये तैंतीस रुपये तीस रुपये, ठीक है। तो भी तो और भी मज़ा आएगा, क्योंकि सर्द गर्मी है, गर्मी में देखिए गर्मी में हमको क्या करना है, सिर्फ एक काम जरूर करना है, हमको अपने फार्म को ठंडा करना है। बाकी काम आप हम पे छोड़ दीजिए, हम आपको जो मेडिसिन वगैरह बताएंगे, ठीक है। बाकी बस आपको सिर्फ यही काम करना है, अपने फार्म को किसी भी तरह करके ठंडा रखना है, फार्म में गर्मी नहीं होने देना है।
चाहे साइड में जूत के बोरे लगाएं, ठीक है, साइड चाहे अंदर पंखा लगाएं, चाहे कुछ भी लगाएं, कुल मिलाकर फार्म को ठंडा रखना है, गर्म फार्म को नहीं करना। गर्म फार्म में काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं। देखिए नॉर्मल गर्मी तो ठीक है, लेकिन एक हद से ज़्यादा, क्योंकि हाँ यहाँ जिस क्षेत्र में हम रह रहे हैं वहाँ भी हद से ज़्यादा गर्मी पड़ती है और बहुत सारी गर्मी से दिक्कतें आती हैं। हम नहीं चाहते किसी के फार्मर, कोई भी फार्मर देखिए जब अपनी फार्मिंग करता है ना, एक एक बच्चा बड़ा कीमती होता है, एक एक बच्चे की कीमत होती है भाई, अगर मरता है तो बहुत दुख होता है। और लास्ट में जाकर, क्योंकि हीट स्ट्रोक जो होता है ना गर्मी में, वो लास्ट में जाकर होता है। तो कुल मिलाकर एक चीज़ मैं आपसे कहूँगा कि फार्म को ठंडा रखना है, ठीक है, आने वाले समय में। दूसरा ये है कि अब जब आपकी मक्का 2000 के आसपास हो जाएगी तब आप बच्चा थोड़ा सा महंगा भी डाल सकते हैं। वैसे लगभग पैंतीस रुपये का चल रहा है, लगभग पैंतीस छत्तीस रुपये का रेट मैंने सुना है कि आसपास चल रहा है, ठीक है, लेकिन निकला हुआ मार्केट में चालीस है, लेकिन पैंतीस तक का चूजा मिल रहा है, ठीक है। तो अगर आप खुद का दाना बनाते हैं तो नुकसान नहीं रहेगा। और दूसरी बात यह है कि दोस्तों देखिए poultry Kishaan चैनल जितना सपोर्टेड है आप लोगों के लिए, उतने मेरे दुश्मन भी हैं। आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में, आप लोगों को पर्सनल कॉल पे बहुत सारे लोग कॉल कर लेंगे कि यार ये poultry Kishaan चैनल ये है वो है। देखिए आप किसी की मत सुने, आप मेरी मत सुने, आप अपने स्तर से जैसे ही आप मुझ मुझको देखते हैं, ठीक है, अपने स्तर से मुझको देखें, किसी के कहने से मत सुने कि मैं अच्छा हूँ या बुरा हूँ। आप देखिए कि आपको आ, कौन सपोर्ट करता है, आप देखिए कि आपको कौन सही बात बताता है, क्योंकि सद्बुद्धि आपको दी है। हर आदमी को अपने मस्तिष्क पे कंट्रोल है, वो समझ सकता है कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, ठीक है। हम आपसे जितनी भी सपोर्ट होगी poultry Kishaan चैनल फार्मों के लिए करता है और हमेशा करता रहेगा, ठीक है। और जल्द ही इस चैनल पे वीडियो कंटिन्यू होने वाला है, जिसमें कि फार्मरों के इंटरव्यू, फार्मरों के पास जा जाकर कैसा उनका रिजल्ट चल रहा है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कैसे चल रही है, प्राइवेट फार्मिंग कैसे चल रही है, लोग कैसे मैनेजमेंट कर रहे हैं, गर्मी का मैनेजमेंट कैसा है, सारी चीज़ें फार्मर पर जा जाके दिखाई जाएगी। थोड़ा सा समय हम हमने आपसे मांगा है कि लगभग पंद्रह से बीस दिन हम थोड़ा डिस्टर्ब रहे रहेंगे, क्योंकि सब कुछ सेटल होने में टाइम लगता है। उसके बाद कंटिन्यू हमारी वीडियो आ जाएंगी, कंटिन्यू हम आपको बताएंगे कि किस तरह से यहाँ फार्मिंग कर सकते हैं, कैसे पैसा कमा सकते हैं। आज के समय में सभी लोग चाहते हैं कि हम अपना कुछ बिजनेस करें, अपना काम करें, लेकिन सबसे आसान लगता है उनको फार्मिंग करना, लेकिन सबसे आसान नहीं है, सबसे मुश्किल कार्य है फार्मिंग करना। लेकिन अगर सही तरीके से किए किया जाएगा तो ठीक है, गलत तरीके से किया जाएगा तो भैया घर और बार दोनों ख़त्म कर देगा ये फार्मिंग। सबसे ज़्यादा क्रिटिकल स्थिति चल रही है उन लोगों की जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करके बैठे हैं, क्योंकि वो ना, क्योंकि एक बार जब आदमी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर लेता है ना तो वो निकल पाता है और ना वो डूब पाता है, उसको बीच मझधार में ही रखा जाता है जिससे कि वो कार्य ना कर सके। अगर आपको भविष्य में आगे जाना है तो इस तरह की फार्मिंग कीजिए कि दो पैसे आपके बचते रहे और जितना इन्वेस्टमेंट आपने किया है फार्म में वो निकलता रहे। अगर इस तरह की फार्मिंग करोगे तो ही सक्सेस होगे, वरना आपका वही हाल होगा जो सभी फार्मरों का होता है, जो सभी फार्मरों ने अपना फार्म बंद किया है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान।